नमस्कार मित्रों, मैं रुपेश आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर maths education by Rupesh sir. आज की ताज़ा खबरें चलिए शुरू कर।
करते हैं।
छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के जन्मदिन के बाद तेजी से बदले सियासी समीकरण अब T.S Singh Deo के पक्ष में दिख रहे हैं। संभावना जताई जा रही है कि आलाकमान ने T.S Singh Deo को प्रदेश की बागडोर सौंपने का मन बना लिया है। आज शाम पाँच बजे के बाद इस संबंध में कांग्रेस के हाईकमान की ओर से औपचारिक घोषणा किए जाने के संकेत मिल रहे हैं। सिंहदेव बीते पाँच दिनों से दिल्ली में हैं। बीते चार दिनों से प्रदेश के पंचायत एवं स्वास्थ्य मंत्री T.S Singh Deo डेरा जमाए हुए हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल T.S Singh Deo की अब तक राहुल गांधी, राष्ट्रीय महासचिव के सी वेणुगोपाल, प्रदेश प्रभारी पीएल पुनिया से दो दिन पहले ही बैठक हो चुकी है। इस बीच मुख्यमंत्री की वापसी तो हो गई थी, लेकिन आलाकमान के निर्देश पर टीएस बाबा को दिल्ली में ही रोक लिया गया था। बताया जा रहा है कि राष्ट्रीय संगठन के नेताओं से भी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पटरी बिठाने में नाकाम रहे हैं। महासचिव के सी वेणुगोपाल, श्रीनिवास जैसे नेता उनके पक्ष में नहीं दिखते। इसके उलट T.S Singh Deo का राष्ट्रीय नेताओं से संबंध कहीं ज़्यादा बेहतर है। इसका फर्क भी नए निर्णय में देखने को मिलेगा। रेणु जोगी भी दिल्ली पहुंच चुकी है। उनकी सोनिया गांधी से मुलाकात तय होना बताया जा रहा है। अटकलें हैं कि जोगी कांग्रेस का कांग्रेस में विलय हो सकता है। मौजूदा वक्त में जोगी कांग्रेस के पास चार विधायक हैं। सभी जानते हैं कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ जोगी परिवार के रिश्ते ठीक नहीं हैं। दोनों की राजनीतिक विचारधारा भी अलग हैं। ऐसे में जोगी कांग्रेस का विलय तभी संभव है जब T.S Singh Deo नेतृत्व करे। जोगी कांग्रेस का समर्थन भी T.S Singh Deo को ही मिलेगा। इधर सूत्र दावा कर रहे हैं कि रायपुर में लगे मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को जन्मदिन के शुभकामनाओं वाले फ्लेक्स हटाए जा रहे हैं, जबकि उनके जन्मदिन को सिर्फ चार दिन ही हुए हैं। पहले यह फ्लेक्स पंद्रह से पच्चीस दिनों तक लगे हुआ करते थे। बताया यह भी जा रहा है कि रायपुर और सरगुजा में नए फ्लेक्स की प्रिंटिंग भी शुरू की जा चुकी है। यह घटनाक्रम संकेत करता है कि छत्तीसगढ़ में नेतृत्व बदले जाने की पूरी तैयारी है। इसी तरह का नई नई अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को शेयर भी कर लीजिए। धन्यवाद।